हेलो दोस्तों, मैं Aparna Aparna Rajan चैनल में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके सामने किसी ब्यूटी प्रोडक्ट के बारे में बताने नहीं आई, किसी स्किन केयर के बारे में बताने नहीं आई, किसी प्रोडक्ट का रिव्यू करने नहीं आई। एक्चुअली आप लोगों को बताऊं कि मैं प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ। मुझे केवल शौक़ है आप लोगों से बात करने का और आप लोगों को अपने अपने बारे में बताने का, अपनी चीज़ें जो मैं यूज़ करती हूँ। लेकिन मेरा मेन प्रोफेशन है, I am a doctor, I am a medical teacher. तो इधर कुछ दिनों से मैं एक प्रॉब्लम में परेशान थी। मेरी बेटी है, उसके पैरों में अक्सर दर्द रहता था। रात होते ही वो दर्द चिल्लाना शुरू कर देती थी कि मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है। तो हम लोगों ने सोचा कि बड़ी हो रही है, उसके पैरों में दर्द होना बहुत कॉमन है। पर धीरे धीरे देखा कि वो जो है उसके पैरों में हल्का सा एक तरफ झुकाव होना शुरू हो गया। फिर परेशानी हम लोगों को काफ़ी हुई, काफ़ी ऑर्थोपेडिक सर्जन से मिले हम लोग और तब पता चला कि उसको rickets की शुरुआत है, उसको rickets की प्राइमरी स्टेज है। एक्चुअली वो अभी बारह साल की है, पर ये प्रॉब्लम उसको लगभग दो साल से थी और हम लोग यही सोच रहे थे कि बच्चों में अक्सर पैर दर्द की प्रॉब्लम होती है, स्पेशली नॉक्टर्नल पेन्स जिसको कहते हैं, रात के समय। तो फिर जब rickets के बारे में पता चला, क्योंकि rickets के बारे में जानते तो हम सभी थे, और उसके बाद मैंने कुछ इन्वेस्टिगेशन करवाए तो पता चला कि उसको calcium की बहुत कमी है, उसको vitamin बी ट्वेल्व की बहुत कमी है, उसको D three, vitamin D three की बहुत कमी है। तो खैर उसका इलाज तो ठीक हो गया, शुरू कर दिया हम लोगों ने और उसको काफ़ी आराम भी मिला। अभी एक महीना हो गया उसको आराम हो मिले हुए, दवा चलते हुए, लेकिन ये रहा कि उसके पैरों का दर्द तो ख़त्म हो गया। लेकिन प्रैक्टिकली calcium का क्या इतना बड़ा रोल है मालूम है हम लोगों को, सभी को पता है, लेकिन उससे इतनी परेशानी भी हो सकती है ये नहीं सोचा था। हम लोगों को बस यही पता था, मतलब हम लोगों को, आम आदमियों को ये पता रहता है कि calcium हर किसी को लेते रहना चाहिए, हर एज ग्रुप के लोगों को लेते रहना चाहिए, स्पेशली गर्ल्स एंड वुमेन, क्योंकि फिर अगर calcium की कमी होती है तो हमारी हड्डियाँ पोर, पोरस होती जाती हैं विद द एज, और ए, उसको ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। तो अब मैं बताऊं calcium, vitamin d और <clears throat> thyroid, ये सारी चीज़ें, इनका फंक्शन जो है ना इंटर रिलेटेड है, वो हम लोगों को पता होना चाहिए। तो आइए मैं बताती हूँ आप लोगों को calcium homeostasis के बारे में। अब आप कहोगे कि calcium homeostasis का मतलब क्या होता है? तो calcium homeostasis का मतलब होता है कि maintenance of constant Of calcium ion in the extra cellular fluid, मतलब calcium के लेवल को मेंटेन करना एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, ठीक है। तो इसकी आउटलाइन में हम कवर करेंगे, आपको इंट्रोडक्शन बता देंगे। calcium metabolism में पीटीएच, parathyroid हार्मोन, calcitonin और vitamin d का क्या रोल है, इनके functions and disorders of calcium, vitamin D and parathyroid. तो अब हम आते हैं कि ये सारी तीन चीज़ों का नाम तो हमने लिया, लेकिन अब इनका सोर्सेज भी तो पता होना चाहिए कि हम क्या खाएं तो हमें किस चीज़ से क्या मिलेगा। तो आपको बताऊं, सबसे बड़ी चीज़, सबसे पहली इम्पॉर्टेंट चीज़ वो है calcium. इसके सोर्सेज क्या हैं calcium के और इसका डेली रिक्वायरमेंट, मतलब हमें पर डे कितना लेना चाहिए। सोर्सेज हैं डेयरी प्रोडक्ट। डेयरी प्रोडक्ट मतलब दूध, दही, पनीर, चीज़, ये डेयरी प्रोडक्ट हैं। योगर्ट, उसके अलावा dark green leafy vegetable as broccoli and fish with edible soft bones, और उस बेवरेजेस जैसे सोया प्रोडक्ट है, सीरियल्स हैं, फ्रूट्स हैं, जूसेस एंड मिल्क सब्सटीट्यूट। तो ये सोर्स हैं calcium के और इनका डेली रिक्वायरमेंट लगभग 1000 से 1200 मिलीग्राम पर डे होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अलग अलग कंडीशन में इनकी रिक्वायरमेंट चेंज हो सकती है, जैसे ड्यूरिंग लैक्टेशन calcium की ज़रूरत ज़्यादा हो जाती है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ज़्यादा calcium चाहिए और आफ्टर मेनोपॉज हमें ज़्यादा calcium की ज़रूरत पड़ सकती है। और इनका मेन फंक्शन calcium का क्या है? Enhance the bone strength, bone को मजबूत बनाते हैं, नर्व सिग्नल को रेगुलेट करते हैं, कार्डियक मसल की एक्टिविटी को नॉर्मल रखते हैं और डेंटल हेल्थ, दांतों के लिए calcium का बहुत बड़ा रोल है और हार्मोन लेवल को भी बैलेंस करते हैं, ठीक है। अब मेन क्या क्या सो फैक्टर्स हैं जो calcium के एब्जॉर्प्शन में काम करते हैं। calcium का एब्जॉर्प्शन जो है, जब हम खाना का calcium ले तो रहे हैं रेगुलर अपनी डाइट में भी ले रहे हैं, खाने के फॉर्म में, सप्लीमेंट के फॉर्म में, लेकिन और कई बार टैबलेट्स के भी फॉर्म में ले रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी calcium का लेवल कम रह रहा है बॉडी में। उसका रीज़न क्या है कि जो calcium का एब्जॉर्प्शन होना चाहिए हमारी बॉडी में वो प्रॉपर नहीं हो रहा। तो उस वो ना होने के कई कारण होते हैं कि जैसे कि हम डाइट लें जो जिसमें फाइटिक एसिड ज़्यादा है, ठीक है, सोडियम, हाई सोडियम लेवल का खाना खाएं, मतलब नमक ज़्यादा लें हम। vitamin d, calcium तो हम ले रहे हैं लेकिन हमारे शरीर में vitamin d कम है। vitamin d का क्या रोल है calcium एब्जॉर्प्शन में, वो अभी आपको बताएंगे। ज़्यादा चाय और कॉफ़ी को लेना भी calcium का एब्जॉर्प्शन कम करता है। Smoking and coeliac disease, coeliac disease एक इंटेस्टाइनल डिजीज़ होती है और स्मोकिंग, ये सारे फैक्टर्स हैं जो हमारे calcium के एब्जॉर्प्शन को हैम्पर करते हैं। और calcium की डेफिशिएंसी से क्या-क्या हो सकता है? ऑस्टियोपोरोसिस आपको बताया, ऑस्टियो मतलब हड्डियाँ, पोरोसिस मतलब पोरस, हड्डियाँ हमारी वीक और पोरस हो जाती हैं, मसल्स क्रैम्प होते हैं, थकान बहुत होती है, कंफ्यूजन होता रहता है एंड लैक ऑफ कंसंट्रेशन, आप किसी भी काम में मन लगाते हो तो नहीं लगता, ठीक। तो अब आपको बताऊं कि calcium, ब्लड calcium जो है वो, अब हम लोग calcium मेजर किस में करते हैं, सभी को पता होगा कि हम लोग अपने ज़्यादातर पैरामीटर्स ब्लड में करते हैं, ठीक है। तो calcium का जो है ब्लड में कई चीज़ों से रेगुलेट होता है। प्रिंसिपल ऑर्गन सिस्टम और हार्मोन्स, दो मेन चीज़ें हैं जिनसे कि calcium का की homeostasis मेंटेन होती है। तो ऑर्गन सिस्टम में है intestine, bone and kidney, and hormone में है parathyroid हार्मोन जिसको हम शॉर्ट में पीटीएच कहते हैं, vitamin d and calcitonin, ठीक है। इन सारी चीज़ों का बहुत बड़ा रोल है calcium homeostasis में। अब यहाँ पे आप देखिए, कोलेस्ट्रॉल है, कोलेस्ट्रॉल कहाँ से आता है? कोलेस्ट्रॉल की सिंथेसिस भी होती है हमारे शरीर में, और कोलेस्ट्रॉल से क्या होता है कि जो कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी में है, जब वो उस पर यूवी रेज पड़ती है तो वो प्री vitamin D3 बनाता है, ठीक है। Pre vitamin D three after isomerization converts into vitamin D three, ठीक है। अब vitamin D3 बन के लीवर में वो कन्वर्ट होता है कैल्सीफेडियोल में, और parathyroid हार्मोन प्लस किडनी से कैल्सीफेडियोल कन्वर्ट्स इनटू calcetriol, ठीक। तो मोटा मोटा फंडा ये है कि low parathyroid level in the blood which occur under physiological condition when the plasma ionized calcium are high Inhibit the conversion of calciferol into calcitriol. ठीक, अगर हमारे ब्लड में, इसको ऐसे कहेंगे कि अगर हमारे ब्लड में calcium का लेवल ज़्यादा है तो क्या होगा कि calcium का ज़्यादा लेवल जब होगा तो parathyroid हार्मोन का लेवल कम होगा, और parathyroid हार्मोन का लेवल जब कम, कम होगा तो वो parathyroid इनहिबिट करेगा conversion of calciferol into calcitriol. वो अब जब कैल्सीफेरॉल इनटू कैल्सीट्रायोल में कन्वर्ट नहीं होता तो अब क्या होगा कि इनहिबिट, वो जो है इनहिबिट कर देगा calcium के एब्जॉर्प्शन को गट से। कैल्सीट्रायोल का मेन काम होता है गट से calcium का एब्जॉर्प्शन, लेकिन अगर calcium, कैल्सीट्रायोल का लेवल कम है तो वो एब्जॉर्प्शन calcium का कम हो जाता है। ठीक है, और उल्टा होता है जब calcium का लेवल कम होता है। calcium का लेवल कम हुआ, आयनाइज्ड calcium कम हुआ तो parathyroid हार्मोन का सिक्रीशन ब्लड में बढ़ जाता है। ठीक है, and kidney converts calcifediol into active calcitriol. Okay, मतलब calcium का लेवल कम हुआ तो तुरंत parathyroid हार्मोन ज़्यादा बनने लग गए, और वो ज़्यादा बनते हैं तो क्या करते हैं, वो, उम, हार्मोन ज़्यादा सिक्रीट होते हैं, वो किडनी पे काम करते हैं, और किडनी जो है वो कैल्सीफेडियोल को एस कैल्सीट्रायोल में कन्वर्ट करता है और वो इंक्रीज़ करता है calcitriol absorption from the gut. ठीक है, तो मतलब ये समझ लीजिए मोटा-मोटा कि हमारा शरीर पहले अपने आप ही कोशिश करता है कि calcium का लेवल मेंटेन रखा जाए। ठीक है, जब कम हुआ तो बढ़ा देगा और बढ़ा, बढ़ा, बढ़ा हुआ है तो उसको कम कर देगा। ठीक है, लेकिन बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो इस नॉर्मल प्रोसेस को हैम्पर कर देते हैं। वो फैक्टर्स मैंने आप लोगों को बताए, ज़्यादा कॉफ़ी पीने से, ज़्यादा, अ, चाय पीने से, ज़्यादा नमक लेने से, ज़्यादा सोडियम प्रोडक्ट लेने से calcium का एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है। ठीक है, तो आपको बताऊँ calcium, अ, का जो homeostasis है ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है और इसके, इसमें इन्वॉल्व होते हैं चार की, अ, components, serum calcium, serum phosphate, phosphate, one dash twenty five dihydroxy vitamin D three and parathyroid hormone. तो चार की कंपोनेंट हैं जो पूरे homeostasis को रेगुलेट करते हैं। ठीक है, more than 99% of total body calcium is stored in the bone in the form of phosphate and hydroxide salt.
predominantly as hydroxyapatite. Normally, a very small portion of the calcium is available for the exchange in the serum. तो अब आपको बताऊं, यहाँ पे आप देखो ये क्या हो रहा है। यहाँ पे आप देखोगे कि ये एक ग्राफ है जिसको मैं समझाने की कोशिश करूँगी। तो पहले calcetriol के बारे में बताते हैं। calcetriol का मेन काम क्या है? It regulates the level of calcium and phosphorus in the blood and help maintain maintain a healthy skeleton system. Bone resorption by osteoclast releases calcium into the bloodstream which help regulate calcium homeostasis. तो ये ग्राफ है, यहाँ पे आप देखोगे कि क्या होता है। <clears throat> vitamin D3 जो हमारे डाइट से जाता है वो लिवर में स्टोर हो जाता है और लिवर से किडनी में जाता है, ठीक है। अब ये किडनी क्या करता है कि किडनी बनाता है one one comma twenty five dihydroxy cholecalciferol. One twenty five dihydroxy cholecalciferol absorption को, calcium के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज़ करता है, ठीक है, या मेटाबॉलिज्म ऑफ calcium को रेगुलेट करता है in the presence of parathyroid hormone. और parathyroid हार्मोन कहाँ से बनता है? parathyroid ग्लैंड से। और parathyroid parathyroid हार्मोन बनने में मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम आयन का बहुत बड़ा रोल है। और ठीक है, अब क्या हुआ, parathyroid ग्लैंड बनाता है parathyroid हार्मोन। parathyroid हार्मोन या तो किडनी में जाता है डायरेक्ट, या किडनी के 125 डाईहाइड्रोक्सी कोल कैल्सीफेरॉल को मोबिलाइजेशन ऑफ calcium में यूज़ कर में काम आता है, या मैग्नीशियम की कमी कमी प्रेजेंस में resorption of calcium from kidney करता है। रिसॉर्प्शन क्या होता है? रिसॉर्प्शन होता है कि आपके बोन्स में जो calcium है उसको ब्लड में ले आना, ठीक। ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, calcium के ब्लड calcium कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करती हैं, ये तीनों चीज़ें, ठीक है। अब क्या होगा, ये फिर यहाँ पे आता है calcitonin का रोल। calcitonin क्या करता है कि लो ब्लड calcium का कंसंट्रेशन कम कर देता है। कैसे कम कर देता है? इंटेस्टाइन से इसका एब्जॉर्प्शन रोक देता है। और फिर क्या होता है, जहाँ blood blood calcium level low होता है, parathyroid ग्लैंड एक्टिव हो जाता है। तो ये टोटल homeostasis है।
ठीक है, तो अब बताएं parathyroid हार्मोन क्या होता है? एक पॉलीपेप्टाइड होता है, अमीनो एसिड 84 अमीनो एसिड्स होते हैं इसमें। और ये किस फॉर्म में होता है? प्री parathyroid हार्मोन के फॉर्म में होता है, जो बाद में कन्वर्ट होता है pro parathyroid hormone to the then to the mature hormone. और major target organ end organ for parathyroid hormone action किस पे किस पे काम करता है ये? किडनी पे, स्केलेटल मसल पे एंड इंटेस्टाइन पे। ठीक है, किडनी पे क्या काम करता है ये? इंक्रीज करता है किडनी पे, इससे ये इंक्रीज करता है रीनल calcium रिसॉर्प्शन। रिसॉर्प्शन क्या होता है वो अभी हम आपको बता चुके, and phosphate excretion. In the kidney parathyroid hormone blocks the reabsorption. Resorption और रीएब्जॉर्प्शन दो अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है, of the phosphate in the proximal tubule while promoting calcium reabsorption in the ascending loop of Henle distal tubule and the collecting tubule. ठीक है, अब parathyroid hormone also promote the absorption of calcium from bone in two ways. दो तरीके से प्रमोट करता है calcium का absorption. Rapid phase bring about a rise in calcium, serum calcium within the minute and reappears to occur at the level of osteoblast and osteocytes. जैसे ही लेवल सीरम calcium का लेवल कम हुआ, ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोसाइट से calcium को रिसॉर्प्शन शुरू कर देता है और दूसरा रिसेप्टर के थ्रू काम करता है। तो मोटा मोटा हम आपको ये बताना चाहेंगे कि अब आए vitamin D three. Vitamin D three क्या होता है? Vitamin D three is formed in the skin. ठीक है, व्हेन ए कोलेस्ट्रॉल प्रिकर्सर, आपको बताया था कि कोलेस्ट्रॉल का प्रिकर्सर होता है सेवन हाइड्रोक्सी कोलेस्ट्रॉल। जब ये हम लोग ना सूरज की रोशनी में बैठते हैं तो हमें अल्ट्रावायलेट रेज मिलती है और वो एक्टिवेट करता है 25 हाइड्रोक्सिलेशन कराता है और आखिर में लिवर में, और वो हाइड्रोक्सिलेशन इन द किडनी, ठीक है, किडनी में हाइड्रोक्सिलेशन कराता है। The primary action of one twenty five one twenty five D three, D three वही vitamin थ्री का प्रो फॉर्म है, प्रमोट करता है गट एब्जॉर्प्शन, calcium का गट एब्जॉर्प्शन प्रमोट करता है। ठीक है, also promotes absorption of phosphate ion और नेगेटिवली चार्ज फॉस्फेट आयन में passively flow through the intestinal cell. और तीसरा बोन में vitamin d May play a synergistic role with the parathyroid hormone in stimulating osteoclast proliferation and bone resorption. अब ये तीनों चीज़ें एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। तो ये चीज़ें हैं कुछ जो समझने वाली हैं। और calcitonin रह गया। अब calcitonin क्या होता है? ये भी एक अमीनो एसिड होता है। ये सिंथेसाइज होता है और सिक्रीट होता है from the parafollicular cell of the thyroid gland. उधर parathyroid हार्मोन था, वो parathyroid ग्लैंड से सिक्रीट होता था, calcitonin सिक्रीट हो रहा है thyroid ग्लैंड से, ठीक है। और आ, कब सिक्रीट होता है? Major stimulus of calcitonin secretion is increased plasma calcium concentration. और major action of calcitonin is to inhibit osteoclast osteoclastic bone resorption which decreases the plasma calcium concentration. जब प्लाज्मा का क्या प्लाज्मा calcium का लेवल हाई हो जाता है तो calcitonin क्या करता है, बोन के ऑस्टियो ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोक्लास्टिक रिसॉर्प्शन को रोक देता है, ठीक है। तो एक physiological role for calcitonin in human is uncertain because neither thyroidectomy nor thyroid tumor cause a derangement of calcium metabolism. Okay, so in summary we can say that a decrease calcium decrease in calcium level stimulate parathyroid hormone release, which increases bone resorption, increase calcium reabsorption from kidney and decrease phosphate reabsorption from kidney and increase calcium uptake from gastrointestinal tract. मतलब जैसे ही calcium का लेवल कम हुआ, parathyroid हार्मोन स्टिमुलेट हो जाता है, वो इंक्रीज़ करता है बोन के रिसॉर्प्शन को और increase calcium reabsorption from the kidney, decrease phosphate reabsorption from the kidney and increase calcium uptake from GI tract. Vitamin D same action है जैसा कि parathyroid का है, but increases phosphate reabsorption from the kidney and calcium imbalance must be recognized and treated early to prevent any loss और to prevent any deficiency symptom. तो ये चीज़ है, अगर आप लोगों को समझ में नहीं, नहीं आए तो आप कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हो कभी भी। Being teacher I am always ready to clear your doubts. Okay friends, see you, bye bye.